रोजगार नहीं दे सकते तो कुर्सी छोड़ो, प्रसपा प्रदेश अध्यक्ष नितिन कोहली। बेरोजगारी के खिलाफ चल रही प्रसपा की साइकिल संदेश यात्रा मंगलवार को एमजी रोड होते हुए मथुरा के लिए निकल गई। इस दौरान एक स्थान पर पुलिस ने भी संदेश यात्रा को रोकने की कोशिश की। वहीं संदेश यात्रा में सैकड़ों कार्यकर्ता और पदाधिकारी मौजूद रहे। गौरतलब है कि बेरोजगारी के खिलाफ लखनऊ से निकली गई बेरोजगारी के खिलाफ लखनऊ से निकाली गई प्रगतिशील समाजवादी पार्टी की संदेश यात्रा को ताज नगरी के टीडीआई मॉल के पास से शुरू किया गया और वो एमजी रोड होते हुए मथुरा के लिए निकल गई। इस दौरान ताजगंज पुलिस ने संदेश यात्रा को रोक लिया और करीब आधे घंटे के बाद यात्रा आगे बढ़ी। वहीं प्रदेश अध्यक्ष नितिन कोहली ने कहा कि उत्तर प्रदेश सरकार या तो रोजगार दे या फिर बेरोजगारी भत्ता दे और यदि नहीं दे सकते तो उनको कुर्सी छोड़ देनी चाहिए। वहीं जिला अध्यक्ष धारा सिंह यादव ने कहा कि यदि यह सरकार हमारी बात नहीं मानती है तो हम बड़ा आंदोलन करेंगे और अपनी बात को उनके पास तक पहुंचाएंगे। इस दौरान महानगर के प्रमुख सचिव राजीव पोद्दार ने कहा कि सरकार मजदूर, गरीब, किसान, छात्र के विरोधी सरकार है, जिससे जनता आत्महत्या कर रही है। संदेश यात्रा लक्ष्मी नारायण वर्मा, सुनील यादव, यूनिस खान, थान सिंह यादव, आशवीर सिंह, रजत यादव, लक्की शिवहरे, दाऊद जलाल कुरैशी, मुबीन खान, विकास यादव, प्रदीप सिंह आदि लोग मौजूद रहे।